हाँ तो फ्रेंड्स, अभी जो आप ये कॉपी देख रहे हैं यह second semester political science honour core paper three का है, ठीक, core paper three second semester का। तो आप यह Vinoba Bhave यूनिवर्सिटी और विनोद बिहारी koylanchal University जो धनबाद और एक हजारीबाग, ठीक, Vinoba Bhave हजारीबाग और koylanchal University Vinod Bihari धनबाद, दोनों के काम में देगी। और अदर भी जितने भी यूनिवर्सिटी हैं सेकेंड सेमेस्टर के सभी political science सभी का मिल जाएगा, ठीक। तो देखिए गौर से देखिए किस प्रकार का प्रश्न आता है, मैं आपको सारा कुछ विस्तार से बताऊंगा ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो, आप एग्जाम आसानी से दे सकें। देखिए शुरू से हम पढ़ते हैं, ठीक, बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं, आपको आसानी से सीखना है तो अच्छा सीखना होगा, ठीक। देखिए सबसे ऊपर में लिखा है कॉपीराइट रिजर्व्ड यूजी यानी कि अंडर ग्रेजुएट, यहाँ पे लिखा है यूजी यानी कि अंडर ग्रेजुएट, ठीक, और पीजी होता है यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट। तो अभी हम लोग यूजी में हैं, अगर आप जितने भी ऑनर्स कर रहे हो वो सभी क्या है यूजी में। अब डायरेक्ट मैं काम की बात करूंगा, 2020 का एग्जाम है, ठीक, एक साल रुक गया था कोरोना के चलते। ये देखिए यहाँ पे कौन मतलब किस प्रकार के उत्तर आते हैं। आप हिंदी मीडियम में हैं अगर आप तो उत्तर हिंदी में भी दे सकते हैं, इंग्लिश में भी दे सकते हैं, लेकिन अगर आप इंग्लिश मीडियम में हैं तो आपको केवल उत्तर इंग्लिश में ही देना होगा, ठीक। देखिए परीक्षार्थी यथासंभव अपने ही शब्दों में उत्तर दें, आपको जो आता है अपने शब्दों में ही उत्तर देना है। उपांत के अंक पूर्णांक द्योतक है, देखिए सामने अंक दिया होगा और यहाँ पे टोटल चार प्रश्नों का उत्तर देना है। किस प्रकार प्रश्नों का उत्तर देना है ये मैं बता दूं, इसमें काफ़ी लोग कंफ्यूजन में हो जाते हैं एग्जाम के टाइम। तो क्या करना है, देखिए नंबर वन पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे नंबर वन, ठीक, ए में तो यहाँ पे क्या बताया है कि किन्हीं चार प्रश्नों का उत्तर देना है, यानी कि आपको आठ प्रश्न दिए हैं, आठ में से किन्हीं चार को ही लिखना है, ठीक। अस्सी मार्क्स होता है टोटल, यहाँ पे फुल मार्क्स कितना है अस्सी, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फुल मार्क्स है हमारा एट्टी, और जिसमें आपको लाना है आप जितना ला पाएंगे, फुल मार्क्स कितना है एट्टी, और टाइम कितना मिल रहा है आपको तीन घंटे, ठीक। फर्स्ट सिटिंग या सेकंड सिटिंग कुछ भी मिल सकता है। फर्स्ट सिटिंग में दस से एक और सेकंड सिटिंग में एक से दो बजे से पाँच बजे के बीच आपका एग्जाम होगा तीन घंटे के लिए। देखिए दस आपको ऑब्जेक्टिव प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, तो किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं देख लीजिए। निम्नलिखित के सही उत्तर चयन करें। राज्य ईश्वरीय कृति, क्या बोल रहे हैं, पहला क्वेश्चन, राज्य ईश्वर की कृति है, यानी कि ऊपर अल्लाह ईश्वर गॉड द्वारा बनाया गया है। यह राज्य की उत्पत्ति का कौन सा सिद्धांत संबंधित है, तो यह किसका सिद्धांत है, दैवीय सिद्धांत, ठीक, उसका उत्तर हो जाएगा वन। अब चलिए हम दो नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। अगर आपको नोट करना है तो आप नोट भी कर सकते हैं, ठीक, सामने अगर कॉपी या नोटबुक है तो आप उसे उतार लीजिए। देखिए यहाँ पे क्या है दूसरा, लेवियाथन एक बुक है, ठीक, लेवियाथन ग्रंथ का लेखक कौन है, तो इनके लोग लेखक कौन है, इनके लेखक है राइटर हॉब्स, ठीक। जो दो नंबर उत्तर मैंने सही सही टिक कर दिया है, गूगल से सर्च करके आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए नंबर सी पे क्या है, ये सभी एक नंबर के क्वेश्चन है, ठीक, वन मार्क्स के। राज्य उत्पत्ति का सर्वाधिक मान्य सिद्धांत कौन सा है? तो राज्य की उत्पत्ति का सर्वाधिक मान्य सिद्धांत जो सबसे ज़्यादा लोगों ने माना है, किसे माना है? विकासवादी सिद्धांत को, ठीक, विकासवादी सिद्धांत को सबसे ज़्यादा लोगों ने माना है। अब देखिए यहाँ पे हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन डी में, इनमें से कौन सा एक सत्ता का प्रणेता नहीं है? तो कौन नहीं है? ये है साइमन, ठीक। इसमें मेरा कंफ्यूजन है तो मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ थोड़ा डाउट, क्योंकि मैंने गूगल में सर्च किया, अच्छा से मुझे नहीं मिला, लेकिन साइमन का जहाँ तक मुझे संकेत मिल रहा था लेकिन क्लियरली नहीं मिला, इसलिए मैं यहाँ पे डाउट लिख दिया हूँ, ठीक। तो अब देखिए नेक्स्ट में हम पहुँचते हैं पॉलिटिक्स हु गेट्स व्हाट, ठीक, व्हेन एंड हाउ के लेखक कौन है? तो इनके राइटर कौन है? इनके राइटर हैं लॉसवेल, एकदम क्लियरली, ठीक। सारा कुछ मैं गूगल से सर्च कर कर के लिखा हूँ तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट हमारा क्या आता है, एफ नंबर में, इनमें से निरंकुश संप्रभुत्ता का प्रणेता कौन है? कौन है? तो इनका आ जाएगा अरस्तु, लेकिन डाउट कंफ्यूजन, इनमें से निरंकुश संप्रभुत्ता का प्रणेता कौन है? मैंने बुक सॉरी गूगल में छान मारा, कहीं नहीं मिला यार क्लियरली, इसलिए झूठ नहीं बताऊंगा, जो भी बताऊंगा खुल के बताऊंगा। इसमें आपको संदेह है मुझे, आप इसे अपने टीचर से या फिर आप अपने बुक से एक बार रिसर्च कर लें, ठीक। नेक्स्ट हमारा क्या आता है, कानून उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश है, यानी कि एक बड़े व्यक्ति को बड़े व्यक्ति द्वारा छोटे व्यक्ति को दिया गया आदेश है कानून। यह किसने कहा था? यह कथा था ऑस्टिन ने कहा था। ऑस्टिन एक राजनीतिक थे जो कि इंग्लैंड के थे, ठीक। और देखिए हमारा एच नंबर पे क्या क्वेश्चन है, इनमें से कौन एक बहुलवादी है, सॉरी बहुलवादी नहीं है। आपको मालूम होना चाहिए कि बहुलवादी क्या है, तो प्रभु जो होता है, प्रभुसत्ता, ठीक ना, प्रभुत्व, राज्य के प्रभुत्व, तो उसमें प्रभुत्व नहीं थे, कौन नहीं थे? तो इसका उत्तर आता है इनमें से कौन बहुलवादी नहीं है, तो यहाँ पे इनका आंसर आ जाएगा हॉब्स। हॉब्स जो है ना प्रभुसत्ता का, प्रभुत्व का विरोध कर रहे थे, ठीक, प्रभुसत्ता का क्या कर रहे थे, विरोध कर रहे थे हॉब्स, तो ये बहुलवादी नहीं थे। अब देखिए यहाँ पे हमारा आई नंबर क्वेश्चन आता है, यानी कि नाइन नंबर क्वेश्चन, स्वतंत्रता की समस्या का केवल एक ही हल है, यह समानता में निहित है। यह कथन किसका है? जो यह कहा गया स्वतंत्रता की समस्या का केवल एक ही हल है और वह क्या है, समानता। तो यह जो कहा, यह किसने कहा था? यह कहा था पोलार्ड ने। किसने? पोलार्ड ने, ठीक, ऑप्शन थ्री इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब हम दसवें नंबर पे क्वेश्चन में आएंगे, जो कि अंतिम हमारा क्वेश्चन होगा। यहाँ पे पूछा गया है कि राज्य अधिकारों की दृष्टि सॉरी, राज्य अधिकारों की सृष्टि नहीं करता है, बल्कि प्रचलित अधिकारों को वह स्वीकृति देता है। यह किसने कहा था? तो यह कहा था लास्की ने, ठीक। सारा कुछ मैंने गूगल में सर्च मार के अच्छा से चेक कर लिया है। दो क्वेश्चन डाउट में है, उन्हें आप अच्छा से देख लीजिएगा और बाकी एट पूरे क्लियर है, ठीक। यहाँ तक हमारा प्रत्येक एक मार्क्स का क्वेश्चन होता है, लेकिन ये जो था प्रत्येक क्वेश्चन बीस नंबर का होता है, जिसमें भाग ए में केवल होते हैं आपके दस क्वेश्चन ऑप्शनल, ठीक। अब भाग बी, यहाँ से हमारा भाग बी शुरू होता है, देख लीजिए भाग बी, ठीक। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ बोल्ड करके, ठीक। ये भाग बी में आपको क्या है कि यहाँ पे आपको चार प्रश्न दिए हैं, इसमें से किसी दो को लिखना है और एक प्रश्न पाँच मार्क्स का है, दो लिखेंगे आपको दस हो जाएगा, ठीक। तो टोटल हमारे एक क्वेश्चन में बीस अंक आ जाएँगे। अब देखिए क्या करना है, आपको सिर्फ दो ही उत्तर लिखने हैं, ये बी नंबर में केवल दो उत्तर लिखने हैं, तो आप चारों में से किसी एक को लिख सकते हैं। जैसे आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत की प्रकृति लिखिए, या फिर आधुनिक राज्य की जो सॉरी राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौता सिद्धांत को बताइए, या फिर सत्ता और शक्ति में कोई दो अंतर बता दीजिए या भेद जो बोलते हैं आप, या फिर प्रभुत्ता संप्रभुत्ता की विशेषता को बता दीजिए, ठीक। किसी एक दो के बारे में आपको बताना है। और पाँच नंबर का क्वेश्चन दिया है तो मैं आपको यहाँ पे थोड़ा गाइड करूँगा कि पाँच नंबर के क्वेश्चन में अगर आप चार अंक लाना चाहते हैं तो आपको दो पेज लिखना होगा भाई, ठीक। डेढ़ से दो पेज तो खूब लिखिएगा, दो पेज अगर आप चार नंबर चाहते हैं तो दो पेज लिख ही दीजिएगा। और वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ सजेशन भी दूंगा जो कि काफ़ी अच्छा होगा आपके एग्जाम के लिए। अब देखिए यहाँ पे हमारा दो नंबर क्वेश्चन आता है। अब एक जो ये है ना पूरा का पूरा यहाँ तक केवल चार ही प्रश्नों के उत्तर देने हैं, यानी कि प्रत्येक प्रश्न बीस अंक का है। पहला प्रश्न दो भागों में बटा था, भाग ए और भाग बी में। भाग ए में केवल ऑप्शनल थे दस और भाग बी में क्या थे, ये पाँच अंक के दो थे, ठीक, पाँच मार्क्स के दो क्वेश्चन थे। तो भाग एक खत्म हो गया, भाग एक में ट्वेंटी मार्क्स हो गया। केवल आपको चार प्रश्न के ही उत्तर देने हैं, जिसमें से एक को बनाना ही पड़ेगा। एक जो बताएं, ठीक ना, एक नंबर क्वेश्चन उसको बनाना ही है बनाना। और ये सब जो है दो नंबर तीन नंबर, यहाँ पे मैं आपको सभी प्रश्नों को दिखा देता हूँ। राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ क्या है, इसकी प्रकृति का वर्णन करें, ठीक। दो नंबर क्वेश्चन इसे आप बना सकते हैं, नहीं तो आप इसे बना सकते हैं, राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौता सिद्धांत की आलोचनात्मक व्याख्या करें। आलोचनात्मक मतलब कि आपको उसके बारे में बुराइयां निकालना ही है, ठीक। चार नंबर में ऑस्टिन के संप्रभुत्ता के सिद्धांत की आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए, ठीक। आलोचनात्मक व्याख्या मतलब उनकी बुराइयों को कुरेद कुरेद कर निकालिए आप। शक्ति की परिभाषा दें, शक्ति के मुख्य विशेषताओं का वर्णन करें।
उसके बाद हमारा आता है छठा नंबर क्वेश्चन, सत्ता की परिभाषा दे, सत्ता के प्रकारों तथा उसकी विशेषताओं का वर्णन करें, ठीक। सेवन नंबर क्वेश्चन क्या आता है, न्याय का क्या अभिप्राय है, न्याय संबंधी अवधारणाओं के विकास को स्पष्ट कीजिए, ठीक। अब एट नंबर क्वेश्चन आता है, अधिकार की परिभाषा दीजिए, अधिकार की विशेषताओं का वर्णन करें। यहीं पे हमारे टोटल आठ क्वेश्चन होते हैं, आठ में से आपको एक नंबर बनाना होगा, उसके बाद किसी तीन को बनाइएगा, ठीक, तीन को बनाना है। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको ये जो आठ है ना, एक नंबर बनाने के बाद किसी भी तीन, दो से लेकर के यहाँ पे आप बाकी किसी भी तीन प्रश्न को बना लीजिएगा। जैसे कि मैंने जो स्टूडेंट बनाया है यहाँ पे दो, एक नंबर बनाया है, उसके बाद दो नंबर को बनाया है, उसके बाद पाँच नंबर को बनाया और छः नंबर को। देखिए इन्होंने तीन प्रश्नों को बनाया है, ठीक है ना। इधर आपको तीन ही प्रश्न बनाने हैं, एक प्रश्न ट्वेंटी मार्क्स का, तो तीन प्रश्न बनाएंगे साठ मार्क्स का, और नंबर एक वाला जो प्रश्न होगा वो ट्वेंटी मार्क्स का, यानी कि अस्सी मार्क्स हैं और बीस नंबर आपको कॉलेज की तरफ से मिल रहे हैं। बीस में से पंद्रह, सोलह, सत्रह जिससा आपका कॉलेज देता है, जैसा आपका कॉलेज बात आप अच्छा से जैसा किए हैं, ठीक ना, उसी के हिसाब से आपको अंक मिल जाते हैं। और टोटल आपको मैं बता दूं, देखिए जो एक अंक का ऑप्शनल है उसमें तो सिर्फ आपको टिक लगाने हैं, ठीक। बाकी आ जाते हैं पाँच नंबर वाले क्वेश्चन। अगर आपका पाँच नंबर के जो क्वेश्चन है उसे आप कोशिश कीजिए कि दो पेज में उत्तर लिखें। कितने पेज में? दो पेज में। और ये जो बीस अंक का क्वेश्चन है ना, इसे आप हो सके तो छः पेज में, यानी कि तीन खड़ा पेज या फिर पलटाएंगे एक पेज को अगर आप दो बार गिनते हैं तो वैसे करके आप तीन पेज में लिख दें, ठीक। अगर आपको पंद्रह से प्लस नंबर चाहिए तो, ठीक, पंद्रह प्लस नंबर चाहिए तो कितने पेज में लिखना होगा? छः पेज, यानी कि खड़ा पेज बोले तो तीन और उलट पलट कर गिनेंगे तो छः, ठीक। ये बीस अंक के प्रश्नों के लिए। और आपको पॉइंट पॉइंट में करके लिखिए, ज़्यादा मार्क्स आएंगे। तो I hope कि सारा कुछ आप समझ गए होंगे और आपको यह वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। हम उम्मीद आपसे इतना कर ही सकते हैं। देखिए मैंने आपके लिए ये पीडीएफ खास तौर पे बनाया है और हम उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। यहाँ पे आपको पढ़ाई से संबंधित सारे के सारे वीडियो मिलेंगे दोस्त। Thank you. अपने चैनल को सपोर्ट कीजिए और अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, क्योंकि जान है तो जहान है, पढ़ाई लिखाई होता रहेगा। धन्यवाद।